यूस्ट्लिक में आपका स्वागत है आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कारिक्रम इतिहास के पन्ने नॉर्मली तो ये मेरी नजर से होता है लेकिन इस बार जो है सिर्फ मेरी नजर से नहीं होगा हमारे साथ एक बहुत विशिष्ट इतिहासकार भी जोड़ें तो हमारी की नजर से आप सब लोगों को याद होगा कि कुछ दिन पहले उत्तरप्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और उनके साथ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने अलीगड़ में एक बहुत धूम धाम से एक नए प्रविंशिल यूनिवर्सिटी राजा महिंद प्रताप सिंग के नाम पर उसका उद्धाटन या उसका एक काम शुरू करने का एक प्रोसेस को शुरू किया गया था उसमें कई सारी बाते की गई थी अक्सर उनी चीज़ों के उपर बात किया गया था कि हमारे जो बहुत महत्तोपूर्ण राश्री आंदोलन में जो एक मातर एक ऐसी पाटी है जो इनको रेस्पेक्ट और उनका जो स्पेस है वो दिला रही है तो आज हम बात करेंगे हमारे साथ जुड़ हैं मुहमद सज्जाद साहब जो अलीगड़ मुस्लिम युनिवरसिटी के काफी जाने माने इतिहासकार है तो सज्जाद साहब हमारे कारिकर में जोडने का बहुत बहुत शुक्रिया दो बातों के उपर हम लोग ध्यान करना चाहता है पहली बात हम लोग राजा महिंदर प्रताप सिंग के बारे में बहुत कम जानकारी है तो उनके बारे में जानना चाहेंगे और उसके बाद जो जिस सीच में मैं इशारा कर रहा था कि जो politics of appropriation है भारतिय जन्ता पार्टी का उसके बारे में भी बात करें के हम तो सबसे पहले एक इतिहासकार आपने काफी लिखा भी है जरा हमको राजा महिंदर पताप सिंग्ग के बारे में बताई और उनको आज के मोड में क्यों भारतिय जन्ता पार्टी इतना प् साथरस ने इनको तीन साल की में डॉक्त कर लिया था फिर बाद में कुछ इशूज आये थे जिसकी वज़े से फिर वापस इनको अपने पास चले जाना पड़ा था बहुत बाद में यह सा परिशानी आए थी इन सब को उन्होंने अपना में लिखा है फर्स्ट गॉल्म साफी डीटेल से इसको दिया है यह 1896 से 1907 तक यानि नौ-दस साल की गूर में यह कॉलेज अलिगर सरसयद के पास आ गये थे जो फाउंडर थे उस कॉलेज के सरसयद इनके फादर के फादर राजा धन्शान सिंग के दोस्त थे और इनके हवाले कर दिया था कि यह मॉडर्न हमारा बच्चा भी यहीं रहेगा यहीं पढ़ेगा और उन्होंने सरसयद को देखा वित्ता सरसयद उनको अक्सर हुस्टल में उनके आके कहा करते थे कि तुमको बहुत बड़ा आदमी बनना है बहुत पढ़ना है बहुत आगे जाना है इस तरह की बाते हैं अब सवाल यह के इनको अप्रॉप्रियेट करने की कोशिश बीजेपी क्यों कर रही है यह आपका सवाल है तो वीजेपी के साथ प्रॉब्लम यह नुव्मेंट में का रोल बहुत डिफरेंट है इस तरह से कौशिश करते हैं कुछ इस तरह के आइकन उसमें राजा महन परताब भी वह स्त वो नैशनल मुव्मेंट में तो शामिल थे लेकिन वो ऐस सच नैशनल मुव्मेंट के बाद यानि आजादी के बाद वो पॉंग्रिस से बाजाबता वो जुड़े हुए नहीं थे तो उसमें उनको बीजेपी को लगा होगा कि इनको अप्रोप्रियेट करना असान है लेकिन बीजेपी ने अप्रोप्रियूट करने के बाद 2014 में सबसे बढ़िए 2014 में जब यह सरकार चुनकर आ गए केंदर में तो उसके बाद यहां पर अलिगर में यह उठाया गया अलिगर की जो लोकल सेफरेंट जो आउटफिट्स हैं लोकल यूनिट्स ने यह उठाया कि नहीं है और इसलिए का नाम उन पर किया जाया उनके जन दिन पर छुट्टी की जाए इस तरह के बहुत सारी बातें उठी तो उस वक्त फिर फैक्ट की च्छानवीन की गई तो पता यह चला के नहीं साब उन्होंने राजा घंश्याम सिंग ने धाई सो रुपए दान में दिये कालेज के लिए जिसकी वज़े से कालेज के एक कमरे के ऊपर दोनर का नाम है सभी कमरे के ऊपर जो सबसे पहले बना था आजकल उसे सरसेयद हौल साउथ कहते हैं तो उनमें सभी कमरों पे ऊपर पतार में नाम खुदा हुआ है तो राजा घंश्याम सिंग का भी नाम तो दो हजार उनीश में वह पूरा हो गया और उसके बाद उसको वापस किया जाना था जमीन उनके डिसेंडेंट को आज जमीन का वह जमीन दारी एवोलिशन में वह किदर गया क्या हुआ वह सब लीगल इसूज अपार्ट लेकिन ये बात हुई कि उस पे तो एक हरिटेज बिल्डिंग है जिसमें वह हाई स्कूल चल रहा है तो हेरिटेज बिल्डिंग नहीं तोड़ी जाएगी तो ये व्यूच्वल एग्रिमेंट यूनिवर्सिटी और उनके डिसेंडेंट्स में उनके पोते से यह हो गए कि अगर राजा महिंत परताब सिंग के नाम पर अगर की और से आया नहीं और इस बीच इन्हों ने यूनिवर्स्टी को का फांडेशन इस्टोन ले किया इनके नाम पर अलिगर शहर में एक दूसरे इससे तो आप जो कह रहे हैं तो इससे दो बाते निकल के आती है एक तो यह की कुछ कारण थे जिसकी वज़ह से आजादी के ब गौर तलब है कि जंसंग के साथ भी नहीं थे लेकि उसको नजर अंदाज कर दिया जाता है और दूसरा जो एक फॉल्स नेरेटिव क्रेट किया गया कि जमीन इन्होंने अलिगर को डोनेट की थी और अलिगर मुसलिम उनिवर्सिटी का नाम बिलकुल ब्लंटली अगर हम ब इन्टूशन साथ आपके ने जो इंट्रक्टरी रिमार्क्स किये हैं उसमें मुझे उभर के मतलब मुझे जो समझ में आता है एक यह तो बात वहां पर है एक मेजुरिटीरियन नेरेटिव वो ला रहा है कि भाई नहीं यह मानुटी का कोई भी जो पहचाने उसे हमें मिट लोग सभा से ना सिर्फ हराया बलको उनकी जमानत जब्ट हुई फिर उसके बाद नाइंटीन सिक्स्टी सेवें में अलीगर्ण लोग सभा से फिर वो इलेक्शन लग तो उसमें राजा मेहन परताब तो हारे लेकिन वो इनके खिलाफ लग रहे थी हिंदु मासभा के खिला तो सुनने में आया कि वो हिंदुसान के बहार से आजादी की लड़ाई में शामिल हुए थे और वो हिंदु मुस्लमान यूनिटिक पर बहुत इंफसाइज करते थे जी जी इसके बारे में यह है कि वो 1915 में एक एक गर्मेंट इन इक्जाइल काबुल में बनी थी उसमें वो राजा महन परताब थे वैदुल्ला सिंदी थे और मौलाना भरकतुला थे वो गौर्मेंट इन इक्जाइल के वो हैस्ट एक्जेकुटिव बनाए गए गए थे 2915 से लेकर 1945 मौर्ण वर्ट व presented ट्क वो अविदेश dale थे सबी देशों में और उन देशों में हुआ पाउल लेकिन वह विदेश जाने के पहले पढ़ रहे थे तब ही वह हर समर वेकेशन 75 दिनों का समर वेकेशन होता था हर समर वेकेशन वह पूरे भारत धर्मन पे निकल जाते थे और उसी जमाने में उन्होंने कॉंग्रिस जॉइन करना चाहा था बलके उससे कॉंग्रिस जॉइन करने से पहले जब गांदी जी कान्वलन साउथ अफरीका में चल आ था तो उसमें भी उशामिल होना चाह रहे थे तो गोकले जी ने मना किया तो इन्होंने फिर एक हजार रुपए का कॉंट्रिबूशन द जाते थे मुक्तलिफ शहरों में और वो इस प्रेट करते थे उसमें एक छोटा सा अनिक्डोट भी है कि मुरादाबाद का लेक्टर को शक्ट हुआ कि यह गवरक्षनी सभा चला रहे हैं तो उन्होंने का नहीं यह आपको मुगालता है हम तो इनसानों की बात कर रहे हैं ज प्रताब का और राश्विहारी बोस्ट वगेरा से उनके तालुकात थे वह बाहर इन सब तरह के मुवमेंट से जुड़ रहे थे और वो कह रहे थे कि बाई एट होम इन इंडिया इंडियन नेशनल कॉंग्रेस इस फाइटिंग फॉर आवर फ्रीडम और हम उसको इस को है तु एन एक्स्टेंड इविन दो वो अपनी आटोगाइगराफी में सुभाजचन बोस का नाम नहीं लेते हैं जिसमें वो कहते हैं कि वो फैशिजम है नाजीजम है या मिलिटरिजम अफ जापान है इससे हमारा मतलब नहीं है बहुत ज्यादा हम तो इनकी इनकी बातें बनाएंगे दाथ तोड़के इन शेरों को जर्मेनी जापाना इन सब को तो बिटिश इंपरियलिजम के खिलाब जो ताकते थी उनके लिए उनसे वो अलाइन करके इंडिया का फ्रीडम लेना चाह रहे हैं यह इसमें के क्लैरिटी थी वह अपने आटो बैगराफे में जब हैं अपने आटो बैगराफि आचे आजाधी के बाद उनके कानके मद्बेद होने कारण किया थे कंगरिस के मद्बेद पर उन्होंने अपनी आ to बैगराफिय के बहुत क्लेर रिक्राइँ कुछ लिखा नहीं है उनका जहां तक मेरी जानकारी है और हमें दूसरे सोर्से से भी बहुत कुछ पता नहीं चला है मुझे यह पता चला है कि लोकसभा में वह अक्सर कुछ है ऐसी बातें करते थे जिससे यूज्ज टू बिकम अबट ऑफ जो काइंड अव थिंग लेकिन यह मैंने कंफर्म नहीं किया उनके पार्लेमेंटरी इंटर्वेंशन को अलग से स्टैडी करना होगा यह एक रिसर्च का सब्जेट है कि उनके बैग्राइफकल अकॉंट के लि लगा दी थी आप इनको मेंटेनिस तक नहीं दो तो वो काफी परिशानी में तो थे उनकी पत्नी का पहले ही दिहान्त हो गया था 1925 वगरे के आसपास दिहान्त हो गया था 1925 यह परिशानी थी आजादी के बाद कॉंग्रेस से उनका नहीं कॉंपैटिबिलिटी बहुत कु इस्टेबलिश्मेंट थे तो उनको लेकिन उन्होंने बहुत प्रॉपर्ली आटिकुलीट नहीं किया है कि कॉंग्रेस रूलिंग कॉंग्रेस उनके क्या परिशानिया थे एक चीज जो उभर के आती है जो कुछ आपने लिखा है और बाकी लोगों ने अभी हाल में लिखा है कि उनका एक चो परस्पेक्टिव था उसमें तमाम धर्मों को और रिलिजिएंस को वह बहुत रिस्पेक्ट करते थे मैं एक जगा पढ़ आता आप ही कि शैद आर्टिकल में लिखा था कुंकी डारेक्ट कोटेशन that all religions are a rare set of ideas given to the human race in the interest of human well-being there has to be unity of religions they differ only because they are they were produced at different times and different space इसके बाद यहां पर बहुत operative sentence है कि governments of today are the worst disruptors of peace जो बात इनों ने किसी दूसरे context में की थी यह शैद आज के context में भी बिल्कुल valid है तो सबसे पहले तो यह किस context में बोल रहे थे और जो मेरा मेरी जो किपनी है इसको आप कितना valid मानते हैं कि यह आज के context में इनका observation बिल्कुल valid है यह यह रिमार्प उन्होंने प्रिफेस में लिखा है अपनी autobiography के फस्ट वाल्यूम के प्रिफेस में लिखा है और यह autobiography का फस्ट मॉलम 1947 में पब्लिश हो चुकी तो यह timing जो है हमको context के लिए कर दे रहा है कि इंपरिलिस्ट पावर के खिलाफ बोल रहे हैं कि यह जितनी जितनी भी स्टेट पावर से वह इसी तरह कि यह आज भी इसको valid माना जाना चाहिए जो आपकी जो टिपनी करते हैं आ और वह इसलिए कि आज भी स्टेट पावर और स्टेट वाइलेंस नुट स्टेट वाइलेंस और इसलिए उनके इस रिमार्क के रिलिवेंस है और यह हम लोगों के कौंशेंस को प्रिक करता है अभी भी के एक सिविल सुसाइटी इस तरह के तमाम इशूस के तला खड़ी हो और यह बात वो तब भी कह रहे हैं वो अपने प्रिफेस में ही लिग दि जी अभी फिलाल जो यह उनिवर्सिटी के बारे में जो इस तरह से एकदब प्रोग्राम हुआ और जिस तरह की भाशनबाजी हुई यह भी टिपनी हुई कि यह किया गया है वितनाई कि यह जाट कास्ट आइडेंटिटी है और किसानों का अंदोलन चल रहा है और भारती ज सपोर्ट देखने को मिल रहा है खासों से पश्च्रमी उत्रप्रदेश में जो कि आपके पूरा आगरा का यहां से बेल्ट शुरू होता है और सारनपूर मेरत मुजफरनगर पूरा एरिया स्ट्रेश करता है तो इससे क्या भारती जन्तापार्टी को को कोई जाट समुदा के प्रती एड्रेस करने में कोई सुविधा होगी यह कोई सफलता मिलेगी उनको तकि यह यह बात है किसी गर्मेंट के लिए कि वह एक तरह दावा करती है कि उससे तमाम जन्ता सटिस्फाइड है दूसरी तरह वह इस तरह के विड़ो ड्रेसिंग एक सिंबॉलिजम करती है इसे पता चलता है यही इंडिकेशन इस बात की कि यह फुद अपने परफॉर्मेंस सटिस्फाइड नहीं है किसान अंगोलन में जाटों की नाराज़गी है सरकार के खिलाफ वह तो बहुत साफ साफ दिख रही है अब यह कितना ट्रांसलेट्स होगा है एलेक्शन के वोट यह तो देखने वाली बात हो लेकिन अभी नाराज़गी बहुत साफ साफ है अफसोसनाग बात यह भी है कि यह प्राइम मिनिस्टर किसी स्टीट इन्वरस्टी के पांडेशन के वह इतने पांप एंड शो के साथ नहीं करते हैं वहां इनॉगरेट करने नहीं जाते हैं या इनको जूट से परदा हटाना चाहिए था प्राइमिस्टर की रिस्पोंसिब्लीटी थी वह कहते हैं यह जमीन मुमिन वाली बात जो है अलीगर से रिलेटेड या ऐसी कोई बात नहीं पहलाई है इस तरह कोई बात उनको कहनी चाहिए दूसरी बात है कि कोई भी नहीं उनि इस प्रामेंट इस्ट्रा देता है इन्हों ने नहीं किया इन्हों आगर्य इन्वस्टि जो बिया रम बेटकर आगर्य इन्वस्टिए प्रिइग्जिस्सिंग उसके एफिलियेटिंग जुरिस्डिक्शन वाले हिस्से को या नहीं जो अब अलीगार प्रमंडल का हिस्सा है उसको काटके उन कॉलेज़ेज को इस नए उनिवस्टी में एफिलियेट करेंगी और आगरे उनिवस्टी को बजट काटके यह प्रुपोज्ड राजा महिन परत सरकार कर क्या रहेगी आपने बहुत वैलिट मतलब इशू पे लाइफ फोकस किया है एक चीज़ जो समझना चाहते हैं वो यह है कि पिछले कुछ सालों से खास्तों से दोजाच चौदा के बाद से और स्पेसिपली दोजाच सत्रा के बाद से जब से भारती जनता पार्टी की सरकार उतिरप्रदेश में बने अई अलीगड़ पे अलीगड़ मुस्लिम यूनिवर्सिति पे एक किसम का खास वार रहा है तो यह जो पर्टिक्लिक्लर घटना है इसका अलीगड़ मुस्लिम यूनिवर्सिति की जो कम्टिटी है आप academic कम्टिटी के एक बहुत मेंटालिटी आप लोगों को महसूस होती है वहाँ पर दर का महाल है कि अगर कोई बहुत पीस्फुल डिमोकेटिक पुटेस्ट भी है तो हार्श पॉसिबुल पिनाल्टी लगा दी जाती है प्लॉप्टी सीज कर लेना रुटाने बंद कर देना बहुत सख्त सजाएं दी इस तरह से पुलिस भुसकर जो बरबरता दिखाई पुलिस ने दिसंबर दोहजार उनीस में और उसके बाद जैनवरी फैबरी मार्च तक चलता रहा अलीगर्ण के आसपास के शहरों में दूसरे शहरों में भी तर्परडेश के बहुत ही डिस्पॉर्पोर्शने इस तरह का डर हम लोगों को रहता है और उसकी तरह भी काम करने की जरूरत है तो इसमें स्टेट की जो अभी जो आइडियोलजी है जिस आइडियोलोजिकल फॉर्स ने इस्टेट पावर ले लिया वहां एक परिशानी तो आ गई है और युनिवर्स एम्यू पे हमेशा बड़ें रहा है यह अपनी प्रूव करें वह अपने सिलीव पर प्रूटिजम जो है वह लोके चले रूफटॉप से शाउट करें इस तरह कि परिशानी ऐसा नहीं कि इसी रिजिम के आने से उसकी शि और मदफरपूर इस अपोस्ट टू पी एड एकॉनमी कुल्चरल स्टाव पुलीटिकल सेंटर ऑफ हीजिमिनी आप भूमिहार अपरकास तो वहां भी यूनिवस्टी हेट्वार्टर और वह गैंस्टर के लिए भी बदनाम है वह यूनिवस्टी यूज्वेली वह सब्सक्राइब कर दिया गया लिंक कर दिया गया तो भी कहेंगे कि पूरी इन्वस्टी की स्टूडिय टाइपिंग उसी फॉर्म में हो जाती है तो यह एक बहुत ही अनफॉर्चुनेट बात है और इसकी तरफ सिविल स्वाइटी को धियान देना जाए कि यह इतना बड़ करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया हम लोगों ने आपने कई चीजों पर बहुत महत्वपूर्ण रोशनी डाली आज कि सबसे पहले तो पूरा ये जो राजा महेंदर पताप सिंग को लेके एक मेजर इशू क्रियेट करने की कोशिश कि यह भारते जंतापाटी योगी आदितनाता नरेंदर मोदी जी ने नेगलेक्ट का एक तरह से एक्यूजेशन किया गया कि उनसे उनको कोई रिस्पेक्ट और डिगनिटी वाली जगा नहीं दी गई जो लोग कॉंगर्स के साथ नहीं जुड़े हुए थे और उसको किस तरह से जो उनकी जो प्लेम से उसको को आपने कैसे फॉल्स साबित किया और उससे जो बाकी जो जूड़ी हुई बात थी और अलिगड़ के बारे में भी और अलिगड़ मुस्लिम उनसिटी को जो सेंस ऑफ एटैक जो हो रहा है तो यह सब बातों को बहुत क्लियरली और अन अंबिगोसली रखमलों के सामने